हिटन रन मामलो पर नए कानून के विरोध में ओसम के परिवहन संगो द्वारा बुलाएगी 48 घंटे की हड़ताल के कारड शुकरवार को राज्जी के अधिकांश हिसो में वानिजिक और सारवजनिक परिवहन से जुड़े वाहन सड़कों से नदारत देखें हरताल के कारड बसे टैक्सियां और एप संचालित कैब नहीं चलने के कारड ओफिस जाने वाले लोगों को अपने कारया सलूं तक पहुचने में भारी कठिनाईयों का सामना करना पड़ा और समोटर वर्कर असोसियेशन के सन्यूजक रोमन दास ने कहा कि सरकार किसी भी दुरभागे पुर्ण घटना के लिए केवल चालकों को दोशी ठहराना चाहती है बले ही उसने अपराद नहीं किया हो सडक्य सिती को सुधारने के बजाएवे गरीब चालकों को दंडित करना चाहा रहे हैं दास ने कहा हिट एंड रन मामलों में नया कानून चालक विरूधी है और वाहनों के मालिकों के खिलाफ है हम कानून वापस लेने की अपनी मांग पर दबाव बनाने के लिए शुकरवार सुभा पांच बजे से रविवार सुभा पांच बजे तक सभी वाहनों के हर्ताल का अभवान करते हैं लेखनी है कि भारतिय नयाय सनहिता के तहट प्लापरवाही से गाड़ी चलाने और पुलेस या प्रशासन को सुचत किये बिना मौके से भागने वाले चालकों को 10 साल तकी जेल की सजा या 7 लाख रुपए का जुर्मा ना हो सकता है बिनेस भारतिय दंडस सनहिता की जगह लेगा आईपीसी में ऐसे अपराधूं के लिए 2 साल की सजा का प्रावधान था अदास ने कहा कि हमने नीजी कार मालिकों से भी इस अंदोलन में शामिल होने का अग्रा किया है क्योंकि या कानून सभी पर लागो होता है फिर चाहें घटना किसी वारे जिक वाहन से हुई हो या फिर छोटी कार से हरताल के हवान के बीच राजिभर के पेट्रोल पंपो पर लंबी लंबी कतारे देखी गए इंधन के आप पूर्ती में कमी के आश्रिंका के बीच लोग पेट्रोल डीजल भरवाने के लिए कतार में खड़े दिखाए दिये के राजिए थ tại समया या है किस दिए ओर आपर लंबी क wrench सक पर भर लंबार्य ओंपो छ यड हम अख़ाए दो को यडिये दो इवग के अवा जान खिये डिए धा भर रह चुए झाल झाल